एक गांव में देवा नाम का एक लड़का रहता था। उसकी उम्र लगभग नौ साल थी। वह मिट्टी के बहुत सुंदर खिलौने बनाता था। वह ना स्कूल जाता था ना खेल पाता था। वह जब चार साल का था तो उसे बहुत तेज बुखार आया। उसे पोलियो हो गया, जिससे उसके पैर खराब हो गए। उसकी माँ बताती है कि बचपन में उसे पोलियो की दवा नहीं पिलाई गई थी। राजू, दीक्षा और अनवर देवा के मित्र थे। राजू बहुत सुरीले गाने गाता था, दीक्षा सबकी प्यारी थी और अनवर तो पढ़ने का इतना शौकीन था कि उसे जो कुछ भी पढ़ने को मिलता उसे पढ़ने लग जाता था। राजू, दीक्षा और अनवर जब देवा के घर के सामने चोर सिपाही खेलते तब देवा उन्हें बड़े ध्यान से देखता था। किसी के पकड़े जाने पर अपने दोस्तों के साथ जोर जोर से पकड़ लिया चिल्लाता, फिर पेट पकड़कर देर तक हंसता रहता। बच्चे देवा के साथ खेलना चाहते थे पर उसके पैर देखकर उदास हो जाते। वह सोचते थे कि अगर कोई जादूगर या परी मिल जाए तो उसे देवा के पैर ठीक करने को कहेंगे। एक दिन बच्चे खेलने नहीं आए। देवा हर दिन की तरह अपने दोस्तों की प्रतीक्षा कर रहा था। उनके नहीं आने पर वह दुखी हो गया। शाम तक बच्चे आ गए। वह सभी बहुत खुश थे। अरे तुम लोग क्या जंगल गए थे? यह टहनियाँ कहाँ से लाए हो? देवा ने पूछा। बच्चे कुछ नहीं बोले। वे फौरन संदीप बढ़ई के घर पहुंचे और बोले, दादाजी क्या आप इससे देवा के लिए बैसाखी बना सकते हैं? दादाजी टहनियाँ देखकर बोले, यह लकड़ी बहुत कमजोर है, देवा का भार नहीं उठा पाएगी। तुम लोग इसी तरह की कुछ मजबूत लकड़ियाँ ले आओ। बच्चे अगले दिन फिर जंगल गए और अब की बार आम की मजबूत लकड़ियाँ लेकर लौटे। संदीप दादा ने दो बैसाखियाँ तैयार कर दी। बैसाखी लेकर बच्चे भागते हुए देवा के पास आए। देवा देवा, अब तुम हमारे साथ खेल सकते हो, वे बोले। दीक्षा बोली, देखो मैं तुम्हें चलकर दिखाती हूँ। दीक्षा ने बैसाखियों से चलकर दिखाया। बच्चों ने देवा को सहारा देकर उठाया। बैसाखियाँ लेकर देवा चलने की कोशिश कर रहा था, पर बैसाखियाँ उसके कंधे के नीचे गड़ रही थी। बच्चों ने तुरंत पुराना कपड़ा बैसाखियों के हत्थे पर लपेट दिया। अब देवा धीरे धीरे आराम से चल रहा था। वह बोला, अब मैं भी तुम्हारे साथ खेल सकूंगा और स्कूल चल सकूंगा। बच्चों की खुशी का ठिकाना ना रहा। वह अपने प्यारे दोस्त के चारों तरफ नाचने लगे। आशा करता हूँ दोस्तों आपको कहानी पसंद आई होगी। Please like and share this video.